गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। असीम कृपा परम पूज्य गुरुदेव की, जिसके कारण ये श्रृंखला ज्ञान यज्ञ के रूप में, स्वाध्याय के रूप में कहिए, चल रही है। व्यक्ति के अंदर अपने छुपे हुई अपनी कमजोरियों को अगर प्रकट करना है तो उसको केवल एक ही तरीका है, और वो तरीका है तप का। जिस तरह से किसी भी चीज के अंदर छुपी हुई, मैं कहता हूं दूध के अंदर छुपी हुई मलाई को, घी को बाहर नहीं निकाला जा सकता, गन्ने के रस में छुपे हुए मैल को बाहर नहीं निकाला जा सकता, उसी तरह से अगर अपनी अच्छाइयों को और बुराइयों को देखना है, बाहर निकालना है, तो उसका और कोई तरीका नहीं है। उसका केवल एक तरीका है, उसको कहते हैं तप। तप। अब तप किसको कहते हैं? तप कहते हैं तपने को। दूसरे तपने को तो ये कह सकते हो कि किसी चीज को आग में डाल करके तपा लिया, पर अपने आप को आग में डाल करके नहीं तपाया जा सकता। केवल एक ही तरीका है, अपनी भावना को सूर्य की भावना के साथ जोड़िए और उसके तेज को, मैं गर्मी नहीं कह रहा हूं, मैंने कहा है उसका प्रभाव, उसका अनुशासन, उसको अपने जीवन में उतारिए। व्यक्ति का व्यक्तित्व सूर्य के समान तेजस्वी तभी हो सकता है जब उसके जीवन में सूर्य के जैसा तेज आ जाए और सूर्य के समान ही वो अपने कर्मों को करना शुरू कर दे, तो उसका स्वरूप, उसका स्वभाव भी सूर्य के समान होता हुआ चला जाएगा। व्यक्ति जिस अवस्था में भी होता है, यहां मैं दोबारा से बोलूंगा, चौरासी लाख योनियों से गुजरता हुआ जीव इस मनुष्य की योनि में आया है। पिछले प्रवचनों में इस बात को अच्छे से समझाया गया है।
इंद्रियों के क्रियाशील हो जाने के कारण वो अपने उस मार्ग से भटक जाता है और जन्मों के, एक जन्म नहीं कह रहा हूं, जन्मों के जो पुण्य है, जो उसने बड़े बड़े कष्ट उठा करके प्राप्त किए हैं, वो उसकी अपनी निजी कमाई है, वो उसको दाव पर लगाता है और खाने के लिए तैयार हो जाता है। परंतु है क्या कि अपना पतन करता है, अपना पतन करता है और अपने पतन को करने के कारण इंसान के शरीर में रहते हुए वो अपने आप को गिराता हुआ चला जाता है। मैं दो तीन दिन से आप लोगों को ये समझा रहा हूं, जब तक व्यक्ति ज्ञान का सम्मान नहीं करेगा उसकी उपासना नहीं होगी। ज्ञान का सम्मान, अज्ञानता का सम्मान नहीं कहा है। कबीर दास ने भी कहा है, सार सार को गही लहे थोता देई उड़ाए। ज्ञान के सम्मान का मतलब है जिसको उस सार का पता लग गया, वास्तव में मेरी जिंदगी में सत्य क्या है, तो फिर सारे के सारे सवाल उठ करके आते हैं। मैं फिर से पूछता हूं, जहां अज्ञानता है वहां कोई सवाल नहीं है, केवल एक सवाल है स्वार्थ का। और स्वार्थ का मतलब कौन मुझको क्या दे रहा है, मुझे किससे क्या मिलना है, बस यहां से आगे वो बढ़ नहीं पाता। अगर यहां से आगे बढ़ना है तो स्वार्थ के दायरे को हमको तोड़ करके आत्मा के दायरे में, परमार्थ नहीं बोला है मैंने, कल परमार्थ के बारे में आपको समझाया था और फिर से कह रहा हूं, आप सोच करके देखो, अर्थ उपार्जन के साथ एक चीज लगी है, पुण्य परमार्थ। पुण्य परमार्थ अंदर से, आत्मा से तोल करके देखो, अर्थ के साथ में स्वार्थ नहीं लगा है। आदमी ये सोचता है कि मैं अपने आज, कल और भविष्य को सुरक्षित करने के लिए धन को जोड़ करके रखूं, पर आप लोगों ने देखा होगा जिन परिवारों ने इस काम को किया है, जोड़ करके रखा है, उनके ही परिवार में कोई उसको खत्म करने वाला पैदा हो जाता है और खा करके परिवार के परिवार को लेकर के डूब जाता है। एक कोई व्यक्ति पैदा होता है उन्हीं के घर में और उनके पूरे परिवार को बर्बाद कर देता है।
अब मैं तो एक बात कहूंगा, इस बात से भी क्या मतलब है, अपना आपा ही अपने काम आता है। तपाना और किसी को नहीं होता है, अपने आप को तपाना होता है। और तपाना किसको कहते हैं? विपरीत परिस्थितियों में भी हम अपने संतुलन को बना करके रखें। उसके लिए जितने कष्टों को सहेंगे उतना ही हमारा संतुलन बनता हुआ, यानी कि सहन शक्ति हमारी बढ़ती हुई चली जाएगी। सोचो, बहुत अच्छे से महसूस करो, बहुत अच्छे से इस बात को मैसेज करो, वो सो, सोचो कि हम क्या कर रहे हैं, हम हैं कहां। और मैं फिर से कह रहा हूं, जब तक आप अपने ज्ञान को सम्मान नहीं देंगे तब तक आप अज्ञानता में खोए रहेंगे और वो अज्ञानता आपके ऊपर हावी रहेगी और आप लोगों से कुछ से कुछ कार्य कराएगी। बड़े ही आत्मिक निवेदन के साथ आप लोगों से कह रहा हूं, संकटग्रस्त, अभावग्रस्त अपनी सहायता अपनी कमाई से भी नहीं कर पाते हैं। सोचो, जो संकटग्रस्त हो गए हैं और अभावग्रस्त हो गए हैं, चाहे उन्हें कितना ही मिल जाए, वो अपनी सहायता खुद नहीं कर सकते। वो उनकी कमजोरी है, वो उनकी कमजोरी है। उस कमजोरी से बाहर निकलना है तो अपने आप को मजबूत करना पड़ेगा और मजबूत करने के लिए तप को सहना पड़ेगा। अपने आप को मजबूत बनाने के लिए तप को सहन करना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है। इसमें लोग संकट से उबरते हैं और अभावग्रस्तता के साथ त्राण को पाते हैं। देखो, अगर कष्टों को सहते हैं तो तोल करके देखो, ज्ञान को महत्व दो।
सत्प्रवृत्ति का संवर्धन करते हैं। ज्ञान को बार बार बोल रहा हूं, ज्ञान को महत्व देकर के सत्प्रवृत्ति का संवर्धन करते हैं। ज्ञान के आ जाने से दुष्प्रवृत्तियां अपने आप हटने लग जाती हैं। कार्य ऐसे होने लग जाते हैं कि जिनका संस्थापन संचालन जो अनेकों से नहीं बन पड़ता वो आपसे होता हुआ चला जाएगा। ऐसी विलक्षण क्षमता आपके अंदर जगने लग जाएंगी कि हर चीज समय आपके अधीन होता चला जाएगा। जैसे जैसे आप ज्ञान के रूप में बढ़ते जाएंगे, क्योंकि ज्ञान का और कर्म का ठीक इसी तरह से जोड़ा है जैसे मन का और बुद्धि का है, ठीक उसी तरह से जोड़ा है। एक बाह्य पक्ष है, दूसरा आंतरिक पक्ष है, दोनों एक दूसरे के साथ गुथे हुए हैं। जैसे ही परिवर्तन आप में आना शुरू होगा, हित साधन आपके अपने आप, हित के साधन, हित साधन जो आपके हित में है वो अपने आप पैदा होने लग जाएंगे। आदमी के अंदर एक ही तो चीज है कि वो अपने कल से डरता है, उसको ये नहीं पता है कि कल मेरे साथ क्या होगा। उस असमंजस की अवस्था में व्यक्ति बेचैन हो जाता है, अस्थिर हो जाता है, और वही अवस्था आज हम सबकी है। अगर इस अवस्था से उभरना है तो केवल एक ही चीज है, ज्ञान को महत्व देना होगा। जहां संकटपन की स्थिति पैदा हो वहां दान भी दिया जा सकता है, पर अधिक प्रयास इस बात पर होना चाहिए कि अधिकों को अधिक से अधिक मिले। क्या मिले? ज्ञान मिले, और उसके आधार पर आप अपने संकटों को दूर करें।
फिर से कहता हूं, हित साधन की पूंजी अगर आपके पास एक बार आ गई तो फिर कम नहीं पड़ेगी, कम नहीं पड़ेगी। जिस पूंजी पर हम विश्वास करते हैं, मैं फिर से कह रहा हूं, बड़े से बड़े संत महात्मा जो आज अपने आप को कहते होंगे, जो इतने बड़े बड़े मिशन को चला रहे हैं, वो भी आसानी से लोभ मोह को तोड़ नहीं पाते हैं। परंतु जो पूर्णतया ईश्वर को अपने जीवन का आधार, यानी कि सत्य को, यानी कि ज्ञान को, यानी कि धर्म को, जो उसके मर्म को समझने लग जाते हैं, जो ज्ञान में से भी उनको पैदा कर लेते हैं, किसको? धर्म को पैदा कर लेते हैं, सत्य को पैदा कर लेते हैं, वो फिर वो कर्म करने लग जाते हैं जहां पर व्यक्ति अपनी अच्छाओं और कामनाओं से छूटने लग जाता है। आप सच को देखिए, किसी भी अवस्था में जब तक आपके अंदर इच्छा है, आपकी आवश्यकता कभी पूर्ण नहीं हो सकती। इच्छा ही तो आवश्यकता है, और इच्छाएं सीमित नहीं है, इच्छाएं अनंत है। जीव अनंत को चाहता है, जीव है ही अनंत, जीव है ही अनंत, इसलिए अनंत को चाहता है। बस उसका स्तर संसार में लग गया, भौतिकता में लग गया, इसलिए भौतिकता में वो अनंत को चाहता है, जरूरत से ज्यादा चाहता है। और यही अगर जीव आत्मा अपने आप को मान करके और परम चैतन्य की तरफ लग गया होता तो वो है ही अनंत। आप अनंत हैं, इसलिए अनंत की इच्छा आपकी है। फिर आपको भौतिकता की तरफ ये रुझान नहीं होता। जितनी इच्छाएं करते वो परमात्मा के पाने की करते। इसलिए उस आत्मिक पूंजी को, उस आत्मिक पूंजी को आपको इकट्ठा करना है जो आपका हित साधन बन जाए, जो आपके लिए हित साधन बन जाए। आपने देखे होंगे वो व्यक्ति जो आवश्यकता जिनकी पूरी नहीं होती है वो उधार लेते हैं और उस कमाई से अपनी पूंजी को किस्तों में वापस देने की व्यवस्था बनाते हैं। परंतु सोच करके देखो, एक तो वो ज़िम्मेदारी सर पर बोझ बनी रहती है, इस बुद्धि पर, सर माने बुद्धि पर बोझ बनी रहती है। दूसरा, जब देते हैं तो देने का दुख भी होता है। लेना इस लिया है इसलिए देना पड़ता है, मजबूरी है, वो मजबूर होकर के उस काम को करता है। मैं फिर से कहता हूँ, अगर आदमी के पास में अपनी आत्मिक कमाई है तो वो मजबूर नहीं है, और वो पूंजी कभी कम नहीं होती, वो पूंजी कभी कम नहीं होती। अगर इस तरह की व्यवस्था बना लें कि पूंजी का निवेश करना हमें आ जाए, पूंजी का निवेश करना हमको आ जाए। मैं फिर से कहता हूँ, अगर कोई पूंजी आपके पास है तो वो एक ही पूंजी है, वो है ज्ञान की पूंजी। इच्छा कल्पना के माध्यम से मन के द्वारा उसको बोया जाता है। जब उसको बोया जाता है तो उसी तरह की खेती उसके जीवन में होना शुरू हो जाती है। पूंजी तो एक व्यापार है, जीवन भी एक व्यापार है। पुण्य परमार्थ की कमाई करने के लिए हम इस दुनिया के अंदर आए हैं। हम किसी के हो जाएँ और किसी को अपना बना लें। झूठ तो झूठ ही होता है, उसके कोई पैर नहीं होते हैं, वो टिक नहीं पाता है, लुढ़क जाता है। जिधर को अपना फ़ायदा देखता है ऐसा व्यक्ति उधर को ही चला जाता है। स्थिरता नहीं रहती, स्थिरता नहीं रहती। पर सच्चाई को देखिए, जितना आप ज्ञान का सम्मान करेंगे उतना ही सत्य आपके जीवन में प्रकट होने लग जाएगा। फिर दोबारा से कहता हूँ, इस दुनिया में जितने भी व्यक्ति हैं उन सब की सच्चाई उनके साथ जुड़ी हुई है, उन सबकी सच्चाई उनके साथ जुड़ी हुई है। और सत्य को ये देख लेना, हर व्यक्ति अपने अपने अनुसार अपने कर्म को करता है। हर व्यक्ति अपने अपने अनुसार कर्म को करता है। कैसे करता है? उसकी अंतर चेतना उसको आभास कराती है, मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। उसकी अंतर चेतना, मैं फिर से कहता हूँ, अगर आदमी केवल इतनी ही बात पर टिका हुआ है कि वो अपना पेट भर लेता है और कुछ अपनी इंद्रियों की इच्छाओं को पूर्ण कर लेता है, तो इतना उसका जीवन नहीं है। जीवन इससे बहुत आगे है। जीवन के उद्देश्य को समझना इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है। इसलिए जब तक हम जीवन के सही उद्देश्य को नहीं समझेंगे तब तक भटकाव, भटकाव माने असंतुलन, असंतुलन माने अस्थिरता हमारे जीवन में रहेगी। जैसे सीमेंट के द्वारा दो ईंटों को आपस में जोड़ दिया जाता है, किन्हीं भी दो चीज को जोड़ना हो तो उनके बीच में जोड़ने वाला तीसरा तत्व होता है, तीसरी शक्ति उसके बीच में आकर के जुड़ती है। मैं कहता हूं दो सजातियों को भी जोड़ना है तो उनको जोड़ने के लिए भी कोई दूसरी चीज चाहिए ही चाहिए। मैं आपसे कहता हूं अगर इस जुड़ाव को पैदा करना है तो उस जुड़ाव को पैदा करने का मात्र एक ही साधन है कि ज्ञान का सम्मान करिए, ज्ञान का सम्मान करिए। आप जितना ज्ञान, सच को देखिए, बार बार एक ही चीज पर जोर दे रहा हूं, अगर आप ज्ञान का आप तोल करके देखें, अपने पूरे दिन की, एक दिन की दिनचर्या को जरा तोल करके देखें, वहां आपको ये पता लगेगा कि मैंने कहां अज्ञानता को सम्मान दिया। और याद रखना, आज बहुतायत में हम अज्ञानता को ही महत्व देते रहते हैं, ज्ञान को महत्व नहीं देते। आपको पता लगेगा जब आप अपने पूरे 24 घंटे का विश्लेषण करेंगे तो मैंने समय की पूंजी को, ज्ञान की पूंजी को कहां पर लगाया है, उसका पता आपको लगेगा। व्यापार मैंने जीवन को कहा है, अरे अच्छाई बो करके अच्छाई तो काटोगे और बुराई बो करके बुराई काटोगे, ये सत्य है या नहीं है? इसी सत्य पर जीवन टिका हुआ है। इसलिए मैं आपसे आत्मिक निवेदन कर रहा हूं, जब तक आप ज्ञान का सम्मान नहीं करेंगे तब तक आप सत्य को नहीं बो सकते, सत्य को नहीं बो सकते। व्यवस्था बना लेनी चाहिए कि अपने जीवन की इस पूंजी को कहां लगाया जाए। देखिए, इस दुनिया में बैंक भी चलता है जिसका आधार पैसा ही है, जो फाइनेंस पर ही चलता है। पर कैसे चलता है बताइए? बगैर कमाई के चल सकता है क्या? अरे हमसे लेता और हमें ही देता है।
समाज से, दुनिया से, पब्लिक से लेता है और पब्लिक का जमा करने के बहाने लेता है कि आपको ब्याज दूंगा, आपको ब्याज दूंगा। और हम ही उसके पास अपनी आवश्यकता के लिए जाते हैं कि हमें लोन चाहिए, हमें लोन चाहिए। हमारा ही हमको देता है, पर बीच में अपना कमीशन रखता है, आपसे कम ब्याज पर लेता है। वो मजबूर है लेने वाले, वो लेने वाले मजबूर हैं, उनको ज्यादा ब्याज पर देता है। और उससे क्या है, अपने जीवन के व्यापार को चलाता है। मैं भी आपसे ये कह रहा हूं, ईश्वर से लें, ईश्वर से लें, पर संसार में उसको लगा दें। ब्याज तो ये संसार देता है। मैं आज आपसे कह रहा हूं, कोई दुनिया के किसी भी पद को अगर प्राप्त कर गया है, अरे वो दुनिया ने ही तो दिया है, वो दुनिया ने ही तो दिया है। बताओ, कहीं वो आकाश से आया है क्या? अरे सम्मान है जो दुनिया दे रही है, वो उसको सम्मान है। जितने भी पद मिलते हैं, सम्मान मिलते हैं, सर्टिफिकेट मिलते हैं, डिग्रियां मिलती हैं, वो सब क्या है? सम्मान ही तो है, वो सब सम्मान ही तो है। परंतु उनके लिए उन्होंने क्या किया, एक अथॉरिटी को निश्चित कर दिया कि जो अच्छा करेगा इस क्षेत्र में, ये अथॉरिटी उसको सम्मान देगी, पद देगी, उसका स्तर बताएगी। जितनी भी यूनिवर्सिटियां हैं वो सब क्या हैं, वो सब यही तो करती हैं कि आपको सम्मानित करती हैं, उस पद, उस डिग्री से नवाजा जाता है आपको, वो आपका सम्मान है जो आपको मिलता है। मैं भी ये कह रहा हूं, अगर ज्ञान को वहां पर देखिए ना, जितनी भी डिग्रियां आपको मिलती हैं वो ज्ञान के आधार पर ही तो मिलती हैं। इसलिए अगर आप सत्य का, यानी कि ज्ञान का, यानी कि आप उसका सम्मान करेंगे, तो वह आपके पास एक ऐसी पूंजी है, वो समाज में लगकर के आपकी सहायता करेगा। मैं फिर से कहता हूं, दान देने का मतलब क्या है? दान देना हमने मान लिया है पैसे का देना, पैसे का देना ना। दान देना वास्तव में जीवन का दान देना, समय का दान देना, श्रम का दान देना। कहां देना? अच्छाई में देना। अगर समाज में अच्छाई को बढ़ाया जाए तो बुराई उसके प्रभाव से अपने आप कम होने लग जाएगी। बुराई अच्छाई के प्रभाव से अपने आप जाने लग जाएगी। मैं फिर से कह रहा हूं, बुराई तो ऐसे चिपकी हुई है कि हमको समझ नहीं आती है, समझ नहीं आती है। मैं फिर से कह रहा हूं, सहायता किसकी करनी चाहिए, इस बात को अब पूरा ध्यान रखना चाहिए कि सहायता करने के बाद हमारे पास बचत लौट करके आए।
अपनी पूंजी लगाने वाला अपने विवेक से तोल करके लगाता है कि यहाँ मुझे बर्बाद तो नहीं हो जाएगी, मेरा पूंजी, मेरा निवेश बर्बाद तो नहीं हो जाएगा, उसको सोच समझ करके लगाता है। इसी तरह से हमें आत्मिक संपदा को भी सोच समझ करके लगाना चाहिए कि हमारा किया गया निवेश बर्बाद ना हो जाए, वो लौट करके, जैसे मैंने बैंक का उदाहरण दिया, वैसे ही वो पूंजी लौट करके, यानी कि परमार्थ तो हो, परमार्थ तो हो, पर वो ब्याज सहित लौट करके आपके पास आ जाए, चाहे कम मिले, चाहे कम मिले, पर लौट करके आपके पास आपकी पूंजी आ जाए, घट करके नहीं, बढ़ करके। मैं इसको प्रलोभन नहीं कह रहा हूँ, मैं फिर से कह रहा हूँ, कहावत भी है, अगर घोड़ा घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या, खाएगा क्या। मैं व्यापार जितना भी है वो इसी आधार पर चलता है। कोई भी व्यापारी है वो जब अपने किसी माल को बेचता है, चाहे वो अपने सगे को दे, अगर वहाँ पर उसने शर्म किया, कम पर दिया, तो व्यापार को घाटा हो जाएगा। फिर वो उसको दान देना मत कहना कि उसने दान किया है, घाटा दान नहीं होता है। दान वो होता है कि जिसको दे करके वो बढ़ करके वापसी लौट करके आए। मैं फिर से कह रहा हूँ, अगर आपने दान दिया है तो वो दान घटना नहीं चाहिए, बढ़ना चाहिए। मैं फिर से एक बात समझा रहा हूँ, धन पैसा जो दान में दिया जाता है वो इसलिए दिया जाता है, भाई हमारा जीवन तो स्वार्थ में चल रहा है, हम कहाँ लगाएँ, इसलिए गुरु को, समर्थ को, ब्राह्मण को इसलिए दिया जाता है कि वो पुण्य और परमार्थ करता है। हमारा भी श्रम पैसे के रूप में उसमें जाकर के लग जाए, उसमें जाकर के लग जाए। वहाँ पर कोई किसी को, मैं तो एक बात कह रहा हूँ, मंदिर, मंदिर में भगवान की मूर्ति की स्थापना की जाती है जो पत्थर की बनी हुई होती है। पुजारी उसके मूर्ति के सहारे मंदिर में रहता है। यहाँ मैं कहूँगा उस पुजारी का उद्देश्य वहाँ अपने पेट को भरना नहीं, वो अपने सांसारिक उत्तरदायित्वों को छोड़ करके भगवान के उत्तरदायित्वों को संभालता है। अब जब संभालता है तो उसके शरीर की आवश्यकताएँ भी हैं। तो भक्तजन भक्तजन भोजन, कपड़ा या कोई जरूरत की चीजें भगवान के नाम पर भगवान को दे करके आते हैं, भगवान के नाम पर भगवान को दे करके आते हैं, पुजारी को या पंडित को दे करके नहीं आते हैं, भगवान को दे करके आते हैं, उसके चरणों में चढ़ा करके आते हैं। पुजारी अपनी आवश्यकता के लिए उसमें से उठा लेता है, भगवान से कहता है देखिए मेरी इतनी आवश्यकता है, इतना मैं ले रहा हूं। तो क्योंकि भगवान की वो सेवा करता है इसलिए उसको लेने का हक है, उससे वो अपनी आवश्यकता की लेकर के गुजारा करता है, पर जितना लेता है उससे ज्यादा अनुदान लौटा करके वो समाज को वापसी करता है। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हमने समाज से लिया, भगवान से लिया, पर लौटा करके क्या दिया? समाज को भी और भगवान को भी लौटा करके क्या दिया? मैं कहता हूं जिस तरह से धन की पूंजी को व्यापार में बोया जाता है, जिस तरह से बीज को धरती में बोया जाता है, ऐसे ही पुण्य परमार्थ को भगवान के खेत में बोया जाता है। दोबारा से कह रहा हूं, जैसा बोते हैं वैसी ही फसल उगती है और वैसा ही काटा जाता है, वैसा ही काटा जाता है। इसलिए आत्मिक निवेदन के साथ इस बात को कह रहा हूं कि आदमी अगर ज्ञान का सम्मान करे, अगर व्यक्ति ज्ञान का सम्मान करे, तो अज्ञानता उसके तप के कारण जैसे जैसे वो ज्ञान का सम्मान करेगा और उस तरह के कर्म करेगा, उससे तप पैदा होगा, कष्ट सहने की क्षमता आएगी, उससे क्या होगा, बुराइयां अपने आप छूटने लग जाएंगी, बुराइयां अपने आप छूटने लग जाएंगी। भाई मैंने तो एक बात को समझा है, आग को ईंधन देते हैं तो वो जलती है, जीव को पुण्य परमार्थ देते हैं तो वो भी चलता है, आत्मिक शांति मिलती है उसको। मैंने, मेरे से कुछ अच्छा हुआ, मेरे से कुछ अच्छा हुआ, उसकी उसको आत्मिक शांति मिलती है। इसलिए हर व्यक्ति को पुण्य परमार्थ जरूर करना चाहिए। मैं फिर से कह रहा हूं, अपनी पूंजी का निवेश ऐसी जगह नहीं करना चाहिए जहां पर जाकर के वो बर्बाद हो जाए। अब पूंजी कौन सी? समय, ज्ञान, श्रम, उद्देश्य देखो।
और आपके पास ज्ञान भगवान ने दिया है, उससे पता लगाओ कि अगर यहां पर हम इसकी सहायता कर रहे हैं, यहां पर फिर कहूंगा, ऐसा है कि सहायता की जाती है, असमर्थ की नहीं, निकम्मे की नहीं, नालायक की नहीं, बुरे की नहीं, उनकी कोई सहायता नहीं होती है। प्रकृति का तो एक नियम है, उन्हें मर ही जाना चाहिए। प्रकृति का यह नियम है, जिसमें जीने की क्षमता नहीं है वो उसको मार देती है, दूसरा जन्म देती है। मैं भी आपसे यह कह रहा हूं, ऐसा है कि सहायता करनी चाहिए, निकम्मे और नालायक की नहीं करनी चाहिए। जो गिरे हुए हैं और प्रयास कर रहे हैं उठने का, उनको उठाना चाहिए। जो खुद गिर रहे हैं और दूसरों को भी डुबो रहे हैं। आपने देखा हो, पानी में जब कोई व्यक्ति डूबने लग जाता है और कोई उसको बचाने के लिए जाता है तो वो उससे चिपट जाता है, खुद तो मरता ही मरता है, उसको भी साथ लेकर के मरता है। इसलिए मैं आत्मिक निवेदन कर रहा हूं, ज्ञान का सम्मान करिए। ये ज्ञान ही है जिससे आपके अंदर पुण्य परमार्थ जगेगा। अर्थ उपार्जन किस लिए? परमार्थ के लिए, पुण्य के लिए। अंदर से देखिए, आपकी अंतरात्मा बोलेगी। दोनों का आपस में जोड़ा है, अर्थ पुण्य परमार्थ दोनों का जोड़ा है। अर्थ स्वार्थ नहीं है। सोचो, स्वार्थ तो नरक में जा रहा है, हम नरक की रचना कर रहे हैं। अगर स्वार्थ में लगा रहे हैं तो नरक की रचना कर रहे हैं, जिसमें आप लोग, लोगों ने देखा होगा, ये पेट आज तक नहीं भरा, मन की इच्छाएं आज तक पूरी नहीं हुई। कुआं को कितना ही पानी दे दीजिए वो नहीं भरेगा। कुआं का काम है पानी देना, पानी लेना नहीं है। पेट का काम खाना नहीं है, खा करके वो कमाना है। पेट का काम खाना नहीं है, खा करके कमाना है, पैदा करना है। मन का काम लेना नहीं है, पूर्ति नहीं है, हो भी नहीं सकती। पानी इतना है कि धरती उसके सामने छोटी है। इस जैसे सागर के खड्डे को नहीं भरा जा सकता, ऐसे ही मन के खड्डे को भी नहीं भरा जा सकता, इच्छाओं के खड्डे को नहीं भरा जा सकता।
छोटा तो किया जा सकता है, इच्छाओं को छोटा तो किया जा सकता है, और छोटा करके इतना छोटा बना दें कि वो मात्र आवश्यकता रह जाए, मात्र आवश्यकता रह जाए। आवश्यकता से अधिक अगर आपके पास है तो पुण्य परमार्थ में उसको लगा दें। जीवन की वास्तविकता यही है। ज्ञान का सम्मान इसी को ही कहते हैं। मेरा अपना जीवन है और उस जीवन को मैं किस प्रकार कहां जी रहा हूं, जिसके पीछे प्रलोभन है वो अपने धन को ब्याज बट्टे में और मकान बना करके किराए पर देने में या और दूसरे ऐसे साधन बना देना कि परमानेंट एक स्रोत आमदनी का उसके साथ जुड़ा रहे, ऐसे कुछ काम करके रख देते हैं और अपनी पूंजी का, मैं रुपए की पूंजी कह रहा हूं, उसका निवेश वो कर देते हैं। इसलिए निवेश कहां किया जाना चाहिए? ये जो संपदा है, जो शरीर के साथ भगवान लगा हुआ है, ये अवसर है, इस अवसर का हमको सदुपयोग करना चाहिए और प्रलोभन को छोड़ करके दान या सहायता इसको कहा जा सकता है। और यहां मैं फिर से कह रहा हूं, धन की बात कभी मत करना, मना कर रहा हूं। आज का समय, आज का समय प्रलोभन का समय है। जो धन के लालच में जब तक मिलता नहीं है तब तक तो आदमी का स्वभाव कुछ और रहता है, और जब मिल जाता है तो वो तुरंत आंख पलट जाता है, तुरंत आंख पलट जाता है, रिश्ता खराब हो जाता है। इसलिए आत्मिक निवेदन कर रहा हूं, धन के चक्कर में नहीं आना, धन के चक्कर में नहीं आया। जो इसके चक्कर में आया इसने बर्बाद किया है। आज आप देखिए, अगर परिवार भी बर्बाद हो रहे हैं तो इस पैसे के कारण ही बर्बाद हो रहे हैं। इसलिए इससे बचकर के रहना चाहिए। अगर आदमी को ज्ञान का सम्मान आदमी ने नहीं किया है तो जो इंद्रियां आपके साधन थे वह आज आपकी कब्जे से, आपके कंट्रोल से बाहर हो गए, और बाहर हो जाने के कारण आज जो आपकी स्थिति है ये उन्होंने पैदा करके रख दी। ये स्थिति पैदा होकर के आ गई। अब मैं फिर से कहता हूं, अगर आत्मिक पूंजी को आपको लगाना है तो वो चीज आपको देखनी होगी कि आत्मा के उद्धार के लिए अपनी पूंजी को, आत्मिक पूंजी कह रहा हूं, आत्मिक पूंजी को किसी की आत्मा के उद्धार के लिए लगाइए।
आप संसार से उबारना चाहते हैं तो ऐसे नहीं उबरेगा, वो तभी उबरेगा जब आध्यात्मिकता के साथ जाकर के जुड़ेगा, वैसे नहीं उबरेगा। इसलिए हमको क्या करना चाहिए, पूरा पूरा ध्यान रखा जाए और उसका आधार एक ही रहे। मैंने बिल्कुल मना नहीं कर रहा हूं संचय की वृत्ति को, बिल्कुल मना नहीं कर रहा हूं, परंतु किसी के हक को मार करके नहीं, हक को मार करके नहीं, ना अपने को मारिए ना दूसरे को मारिए। इसी को संतुलन कहते हैं कि दोनों के बीच में लेन देन का संतुलन बना रहे। और वो तभी है जब दो ज्ञान का सम्मान करने वाले आपस में मिलेंगे, दो ज्ञान का सम्मान करने वाले आपस में मिलेंगे तो दोनों के बीच में संतुलन बनेगा। लेन देन की प्रक्रिया तो संसार का नियम है, संसार का नियम है। जहां पर ये कटेगा, मां बाप अपने बच्चों का करते हैं और बच्चे भी अगर मां बाप का कर दें, मैं फिर से कहता हूं, मां बाप बच्चों का जो करते हैं वो असहाय होते हैं, असमर्थ होते हैं, तब उनका करते हैं। तो जब मां बाप असमर्थ असहाय हो तो बच्चे करें। ये एक दूसरे का कर्ज उतारना है। समर्थ का कोई सहायता नहीं होती है, समर्थ के लिए कोई सहायता नहीं होती है, जो असमर्थ हैं उनकी सहायता होती है। मैं ये कहूंगा, संचय को मैंने रोक करके रखने के लिए कहा है और ऐसे लोगों को ऐसे कामों को के लिए उपलब्ध कराया जाना चाहिए जो अपने आप में अपनी आजीविका के चक्र में जिसमें वो घूम रहे हैं उससे बाहर निकलें और दी हुई पूंजी धीरे धीरे करके वापस लौटनी शुरू हो जाए। और आपस में क्या जगह, दोनों के बीच में सद्भावना और सहयोग जगे, दोनों के बीच में सद्भावना और सहयोग जगे। सहयोग दूसरों को अपने पैरों पर खड़ा करने है, जो कमजोर हैं उनके लिए वो सहारा है। और निश्चय ही पुण्य परमार्थ एक ऐसा सहारा है कि जिसको पा करके व्यक्ति अपने आप में समर्थ बनता है। पूंजी का महत्व और उसका सदुपयोग का प्रतिफल सही तरह अगर आपको समझ आ रहा है तो इसी को सच्चा परिग्रह अपरिग्रह समझा जाना चाहिए। और भगवान का यही सच्चा सौदा है, भगवान का यही सच्चा सौदा है। बड़े ही अपनेपन के साथ मैं आपसे इस बात को कह रहा हूं कि जीवन की सही दिशा धारा को समझिए कि मेरा जीवन कहां जाना चाहिए था और कहां पर मेरा जीवन जा रहा है।
अब मैं बड़े ही आज के प्रवचन को, क्योंकि समय हो गया है, इसलिए मैं इसको संपन्नता की तरफ लेकर के जा रहा हूं। अभी एक परिजन का मेरे पास में मैसेज आया है, उनका बच्चा बीमार है और उसके पेट में पानी और भर गया है, अस्पताल से उसको निकाला जा रहा है। आप सबकी भी कृपा उनको मिल जाए और उनका बच्चा स्वस्थ हो जाए। मैंने आठ बजे तक का उनको समय दिया है। ये आपत्ति काल है, आप उस पिता की जगह होकर के देखिए जो मुझे मैसेज कर रहा है। आप लोगों से प्रार्थना कर रहा हूं, जो भी आप अभी यज्ञ जप करेंगे उसमें उस बच्चे के लिए प्रार्थना जरूर करें। दूसरा एक बात और कहूंगा, बहुत सोच समझ करके मैसेज डालें। ये भगवान का परिवार है, गलत विचार समाज में ना जाए, उससे हमारे अपनी गौरव गरिमा गिरती है। तो बड़े ही आत्मीयता के साथ ये उम्मीद आपसे करता हूं कि मर्यादाओं का, गुरु के अनुशासन का आप पालन करेंगे। और कल भी मैंने दो मैसेज डाले थे, कोनिया क्षेत्र के दो बुजुर्ग कल बीमार थे, उनके लिए भी प्रार्थना करें। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति ही।